नमस्कार दोस्तों ग्यान चेंटर चैनल में मैं भी पिन आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं और आज हम बात कने वाले हैं वायलेस इलेटरिक पावर तो हम सब लोग यूज़ करते हैं फिर वो यह माउस के लिए हो या फिर लाइट बल्प के लिए हो सीलिंग फेन के या हो या इंड़स्ट्री के लिए हो या फिर पावर ट्रांस्मिशन लाइन यानि की ग्रीड आपके घर तक पहुचाने के लिए हो मगर आजकल एक नया चीज़ आया है वैसे यह आजकल की बात नहीं है बहुत टाइम से आई है जिसको हम लोग बोलते हैं वायलेस इलेटर चल रहा है उसके उपर के वायलेस चार्जिंट यहां इसको चार्ज करने के लिए वायलेस चार्जर आ गया ठीक है आप उसके ऊपर यह मुपार रखिये चार्ज हो जाएगा तो क्या यह प्रिक्टिकल हर एक चीज में यूज कर सकते हैं जैसे कि हमारे घर की बल्व है तो समस्क्राइब कर सकते हैं क्या सारे वायर निकल जाएंगे उसके उपर शरूँ आज से बात करते हैं सबसे पहले बात समझ लेते हैं कि मूबाइल डिवाइस को चार्ज करने में कितने वोल्ट की यहां पर जरूरत रहती और कौन से मेरा मतलब यहां पर है बस ही नफ है मूबाइल की लिए फले यह लोग पाज चार्जिंग के चक्कर में इसको अब ले जाते हैं उसके उपर भी हम लोग एक सेपरेट वीडियो जरूर से बनाने वाले हैं यह पास चार्जिंग क्या है कि यह सिप कंपनी की बात है यह मूबाइल डिवाइस को सकते हैं यहां पर दो बात है हां चला भी सकते हैं को नहीं चला सकते चले बात करते क्यों नहीं सकते आप देखिए घर के इलेटरी मेंगनेटिक फिल्ट क्रिए पाड़ेगी जियादातर इसके ऊपर चलता है वाहियर लेस इलेटरिस इप होई आगे सैंटिस लोग सोध कर है कि कैसे इंफारेट से ट्रांस्मेट करें या बाकी सारी चीजे मंगर अभी जो चल रही है वाइलेस इलेट्रिसीटी वो चल रही है मेंगनेटिक फिल से जी हाँ आप किस तरह के होती है देख़िए जो भी आपका जो चार्जर होता है यानि कि डभा होता है जिसके उपर आपको मॉबैल रखना होता है उसमें होती है कोया जी हाँ वाइले सिटिसीटिमे यूज हुई है नीचे एक कोयल होती है मूबाइल के साथ एक सोटी सी कोयल मूबाइल के पीछ है बेक कवर में या फिर अलग से भी एटेजमेंट आ जाता है वायले सार्जिंका वो कोयल लगा जेते हैं वहां से इलेट्रिसिटी मेगनेटिक फिल्ड के जरी है यहां पर ट्रांस्मीट होती है मगर इसमें भी एक बड़ी प्रोब्लम है यह काम करता है एक दो सेंटीमीटर पर ही जी हां आप इसको कुछ एमेम तक दूर ले जाएंगे या कुछ सेंटीमीटर इंच की बात नहीं कर रहा हू दूर ले जाएंगे तो वह डिस्कनेक हो जाएगा और पावर लोसेस इसमें सबसे जहदा होता है तो आज की टेकनोलोजी यह चीज पर डिपेंड रहते हैं एक दो एमेम क्या आप अपने सीलिंग फेंड या फिर बल्ब को फाइले सीलेटर की चक्कर में एक बड़ा सा डि प्रिक्टिकल चीज अवेलेबल नहीं है भले आगे जाके हम हाई प्रिक्वंसी का यूज करके भी चला सकते हैं मगर इसमें पर एक बड़ी प्रोब्लम है यह कोई सीगनल नहीं हो रहा है इन्फारेट सीगनल का यूज नहीं और ब्लूटूथ वाइफाइश एसे सीगनल क यूद्री हो रहा है जिसको हम बहुत सारे गीगाहस पे भी ले सकते हैं जैसे कि फाइव गीगाहस पे वाइफाय चलता है ब्लूटूथ चलता है इस तरह के सिगनल नहीं है उसमें जो वर्ल्ड होते हैं वो मिली एंपियर में होते हैं ठीक है इसमें हमें एंपियर में इलेटीशीती ृत्रास्मिट करनी यह। यहाँ इस तरह से हम् नहीं ट्रास्मिट अभी की लिए कर सकते हैं . जहां तक violence की बात है भाया अभी यह चीज पोसीबल नहीं है . जहां बहुत सारे साइन्टीजने बहुत साल पहले ट्राई किया मगर उसका भी कोई प्रूफ नहीं है जैसे कि टेसला टावर का आपने नाम सुना होगा फोटो में आप लोग देख सकते हैं यह सब एनरजी की सोध कर रहे थे वाइलेस ट्रांस्मीट करने में मगर आज भी हमारे पास एसा कोई भी सोल्यूशन नहीं है ज ब्लूटूथ है ब्लूटूथ कोई भी डिवाइस में से आप ओन करके फिर लेप्टप हो या मूबाइल हो चोटा सा ब्लूटूथ एरबड है वहां पे भी आप कनेक कर सकते हैं मगर अभी इलेट्री सीटी में ऐसी कोई चीज नहीं आई है कि जैसे कि यह वाइफ है राउ हम यह चीज मास लेवल पर कर सकते हैं वायर से क्या प्रोबलम मैं वायर से बहुत सारा प्रोबलम है जो पीछले विडियो में मैंने बताया है आपने वो वीडियो नहीं देखा हे तो वो वीडियो एक बार जरूर से देख सबसे बड़ी स्वध होगी अगर सारे प्रोब्लम हम लोग यहां पर सोल कर सकते हैं मगर अभी फिलहाल की लिए एसी कोई भी चीज हमारे पास अवेलेबल नहीं है आपको समझ में आ गया होगा छोटे मोटे डिवास चार्ज करने के लिए वायलेस ईलेटरिसीटी है वह अगर मास लेवल पर बड़े लेवल पर अभी हम इसका यूज नहीं कर सकते अगर समझ में आ गया वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर जीजे वीडियो को सेर कर जीजे और जो यह हैप बना हुआ है वायलस इलेट्रिसीटी का वो भी आपको समझ में आ गया होगा क्या चीज होती है जैहिन वंदे मातर